और दोस्तों कैसे हो? चलो आज की आप की वीडियो में हम देखेंगे की एक पेपर, ये पोर्षीट के ये पेपर है, कितना वेट ये बोल्ड कर सकता है, इसके लिए हम यूज करेंगे गलासे, हमने गलासे लिये हैं, ये कुछ कटोरियां है हमाने पास में, तो इनके दूल द तो अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चल्दी से सब्सक्राइब कर दीजेगा बेल अगर उपे क्लिक भी कर दीजेगा वीडियो को लाइक की जीजेगा पसंद आए तो कमेट करके बताएगा कैसी लगी चले शुरू करते हैं तो अगर मैं पेपर को इस तरीके से रखता हूं और इसके उपर पेपर के उपड़ एगर फी ए ग्लास को उतता हूं तो आप देख सकते हैं तो बिलकुल भी ग्लास को वोल्ट नहीं कर रहा है देखेगा और इसकी जखे अगर मैं कतौरी भी रखना haben तो उसको भी घोड नहीं करेगा तो पहे अंधे है कि हमको इस को एको फोल्ड करना होगा इस तरीके से पहले हम एक लेयर बनाएंगे बैंते हमाई लेयर बन गी है उस लेयर को यह लेकर को आपोजले सवसे पूल्ड करेंगे और सब्सक्राइब फिर उसी साइड से पूर्ड करेंगे इसी तरीके का रेपिटिशन हमें एड़ तक करना है जहां तक का यह पीपार है अब देखते हैं अब देखते हैं कि क्या यह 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 अब देखते हैं इसको भूल्ड कर पाएगा पहले इस तरीके से रखके देखते हैं नहीं यह इस तरीके से भी बिल्कुल भूल्ड नहीं कर रहा है अब कुछ इस तरीके से करके देखते हैं देखिए, अब क्या हुआ है, जो ग्लास का बेट है, वो पेपर के जो हमने पोल्ड की हुए पार्ट है, उसमें डिवाइड हो गया है, जिसकी वज़े से वो ग्लास को बोल्ड गर पारा है, पहले अगर आप देखेंगे तो इस तरीके से रखने हैं, तो पूरा पूरा पूर ये ग्लास को बोल्ड पारा है, ये देखिए, जरी आप देखते हैं कि कितना में पर ये वेट को होल्ड कर सकता है, हमने इस ग्लास की मेजर्मेंट में जीए कि कितने ग्राम का ये ग्लास है, मैं लास्ट में आपको वीडियो में आप देख सकते हैं कि इसका कितना वेट है, एक कटोरी होल्ड कर पा रहा है, दो कटोरी त पारे हैं तो अगर हमें एक साथ रखते हैं तो अगर हमें एक साथ रखे देखते हैं मैक्सिमम वेट अभी तक जो होड़ किया है वो चारण टोली तका है तीन कडोली का वेट के लिए इसनी हैंडल कर लिया बट जब हम इसमें चार कडोली रखते हैं तो इस बार इसमें इसनी हैंडल कर लिया पांच कडोली तक का भी इसनी हैंडल कर लिया है दोस्तों देखिए एक शीट का पेपर पांच कडोली तक का भी इसनी हैंडल कर सकता है अगर साइन्स और टेक्नीक को मिलाया जाए तो काफी कुछ चेंज किया जा सकता है ये एक्रोक्स साड़े 400 ग्राम से ज्यादा की काटोलिया है इसनी होल्ड कर पार रहा है एक सिंपल पेपर शिर्फ एक टेकनीक की बज़एर तो आपको ये टैक्नीक पसंद आई हो, मेरी टैक्नीक अच्छी नगी हो, तो आपको रिक्ष्ट करूँगा कि चैनल को सब्स्क्राइब जरूर कीजिएगा, लाइब भी कीजिएगा, दोस्तों किज़ा शेयर भी कीजिएगा और बैदाइमन पे क्लिक चलिए आपना मिलता वीडियो में, और वीडियो के लास में आप देख सकते हैं कि इसका वेट कितना था, और एक लटों किता वेट भी कितना था, ठीक है, थैंक्यी दोस्तों, जाइनी, जावाराइब।